हेलो साथियों, मैं वेद प्रकाश आपके अपने यूट्यूब चैनल प्रकाश study में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम 30 दिसंबर 2021 का सेकंड शिफ्ट का पेपर लेके आए हैं, जिसमें आज हम पढ़ेंगे साथियों हिंदी। हिंदी से संबंधित जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं इस पेपर में सभी क्वेश्चनों को करेंगे। इससे पहले हम बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, सामाजिक, गणित, विज्ञान और आपकी संस्कृत और हर एक सब्जेक्ट का हर एक दिनांक से, जिसे जैसे दिसंबर में आपके दिसंबर 2021 में सीटेट के पेपर हुए थे और जनवरी 2022 के जो सीटेट के पेपर हुए हैं, सभी प्रीवियस क्वेश्चनों को हम प्रीवियस पेपरों को सभी को चढ़ा दिया है हमने प्लेलिस्ट में जाके, यानी डिस्क्रिप्शन में जाके प्लेलिस्ट डाल दिया है, वहाँ पे जाके आप दे सकते हैं। क्योंकि आने वाले टाइम में जैसे आपका 20 अगस्त को पेपर होगा तो उसमें बहुत सारे प्रीवियस क्वेश्चन उठाए जाएंगे, इससे हम इसका रिवीजन करा दे रहे हैं, आपके लिए बहुत ही आसानी हो जाएगी। आइए स्टार्ट करते हैं साथियों। हिंदी में एक गद्यांश पूछा जाता है और एक पद्यांश पूछा जाता है। गद्यांश में आपको इक्यानवे से लेकर निन्यानवे तक के क्वेश्चनों के आंसर देने होंगे। ये आपके सामने गद्यांश है, गद्यांश को पढ़िए, उसके बाद में हम क्वेश्चनों को करते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 91। 91 में पूछा है, गद्यांश के अनुसार गंगा की डॉल्फिन का प्रवास किसके अनुसार होता है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। 91 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 91 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी खतरे के अनुसार। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 92। 92 में पूछा है, गंगा की डॉल्फिन का सूस नाम क्यों रखा गया है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 92 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 92 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी यह सांस छोड़ने में सू सू की आवाज निकालती है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 93। 93 में पूछा है, गंगा की डॉल्फिन मानसून के मौसम में क्या करती है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 93 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 93 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी समुद्र के समुद्र से मुख्य नदी की ओर जाती है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 94। 94 में पूछा है, गद्यांश के अनुसार गंगा की डॉल्फिन 30 सेकेंड और 120 सेकेंड के बीच पानी की सतह पर सांस लेने के लिए आती है, क्योंकि खाली स्थान दे रखा है, खाली स्थान आपको भरना है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 94 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 94 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी यह पानी के भीतर सांस लेती है और सांस को छोड़ने बाहर आती है। अगले आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 95। इसमें पूछा है, गद्यांश के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पचानवे का करेक्ट आंसर क्या होगा?
साथियों पिचानवे का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी गंगा की डॉल्फिन के सिवाय डॉल्फिन की अन्य प्रजातियां हवा में खरतब करतब दिखा सकती हैं। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 96। 96 में पूछा है सतह पर तैरते समय कभी कभी हवा में उछलती हैं, वाक्य में रेखांकित शब्द है। खाली स्थान भरना है, नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 96 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों 96 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी समानार्थी शब्द हैं। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सतानवे। सतानवे पूछा है इनमें से गंगा का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 97 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों 97 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी इसका पर्यायवाची हो जाएगा भागीरथी। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अठानवे। अठानवे पूछा है पानी के भीतर ही तेज गति से तैरती हुई आगे बढ़ती है, रेखांकित शब्द खाली स्थान है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर अठानवे का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों अठानवे का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी इसमें संज्ञा है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर निन्यानवे। निन्यानवे पूछा है ज्ञात का विलोम शब्द है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों निन्यानवे का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी इसका विलोम हो जाएगा अज्ञान, यानी ज्ञात का हो जाएगा अज्ञान। आगे देख लेते हैं साथियों निन्यानवे हो गया। अब नीचे पद्यांश पूछा जाएगा, ये फिर से रिपीट हो गए हैं, जिसमें 100 से लेकर 105 तक के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये आपके सामने पद्यांश है, ये पद्यांश में 100 से लेकर 105 तक के क्वेश्चनों के बारे में जिक्र किया जाएगा। इसमें ये आपके सामने पद्यांश है, पद्यांश को पढ़िए, दस सेकंड का टाइम दिया जा रहा है, उसके बाद में क्वेश्चनों को करते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सौ। सौ में पूछा है पद्यांश के अनुसार दुनिया कैसी नहीं है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सौ का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही सौ का करेक्ट आंसर ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, यानी छोटी। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ एक। एक सौ एक में पूछा है दुनिया को सह साम्य क्यों कहा गया होगा? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही एक सौ एक का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी भुखमरी के कारण। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ दो। एक सौ दो में पूछा है दुनिया के सच सुंदर और असम्य होने की बात किसने किससे कही है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 102 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 102 का करेक्ट आंसर ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, यानी नातिन ने नानी से। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 103। 103 में पूछा है किन शब्दों के माध्यम से दुनिया के सुख दुखों की ओर संकेत किया गया है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 103 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 103 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी सच सुंदर। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 104। 104 में पूछा है टुकुर टुकुर खालिस्तान का उदाहरण है। नीचे चार ऑप्शन देखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 104 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 104 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी पूर्वोक्त शब्द युग्म का। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 105। 105 में पूछा है सच का विलोम शब्द है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 105 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 105 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी असच। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 106। साथ ही 105 तक कंप्लीट हो गए हैं। ये 106वां क्वेश्चन है, रियल या वास्तविक सामग्री से क्या तात्पर्य है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 106 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 106 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी श्रवण गतिविधि के लिए शिक्षार्थियों को मानस मंथन करने के मौके देने हेतु खिलौनों, चित्र, चित्रकारी जैसी वस्तुओं का प्रयोग। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 107। 107 में पूछा गया है दक्षता आधारित भाषा आकलन का उद्देश्य क्या है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 107 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 107 का करेक्ट आंसर ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, यानी शिक्षार्थियों को सामाजिक और पेशेवर स्थितियों में भाषा का इस्तेमाल करने योग्य बनाना। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 108। 108 में पूछा है निम्नलिखित में से कौन से दो विद्यालय आधारित आकलन के मुख्य उद्देश्य हैं? ए कहता है यह अध्यापक और शिक्षार्थी के स्वायत्तता को समुन्नत करता है। बी कहता है यह विद्यालय को अपने ही स्तर पर योजना बनाने के अवसर देता है। सी कहता है यह विद्यालय को परीक्षा बोर्ड की सत्ता के बारे में जानकारी देता है। डी कहता है यह विद्यालय में अधिगम की गुणवत्ता को कम करता है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 108 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 108 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, जिसमें ए और बी ऑप्शन सही होंगे, यानी ए हो जाएगा आपका आ, यह अध्यापक और शिक्षार्थियों की स्वायत्तता को समुन्नत करता है, और बी हो जाएगा इसमें यह विद्यालय को अपने ही स्तर पर योजना बनाने के अवसर देता है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 109।
109 में पूछा है, लेखन के प्रक्रिया आधारित उपागम से शिक्षार्थी को किस तरह मदद मिलती है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 109 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 109 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी शिक्षार्थियों को अच्छा लेख लिखने के लिए कई चरणों से गुजरना पड़ता है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 110। 110 में पूछा है, एक शिक्षार्थी विमर्श के किसी विषय को सुनते समय उस पर स्कीमा सृजित करने के लिए मुख्य बिंदुओं का इस्तेमाल करती है और निष्कर्ष निकालती है, वह किस श्रवण युक्ति का इस्तेमाल कर रही है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 110 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 110 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी वाटम अप युक्तियां। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 111। 111 में पूछा है, वे शब्द क्या कहलाते हैं जिन्हें हमने विभिन्न संदर्भों में प्रयोग करने के लिए सीखा है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 111 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 111 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी सक्रिय शब्द संपदा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 112। 112 में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा काव्य का अंग नहीं है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 112 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 112 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी सराहना। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 113। 113 में पूछा है, अपने पिता के स्थानांतरण के कारण सुमी छांग मोहिमा कोहिमा से मैसूर आई है। इसने इस स्थान की भाषा कन्नड़ बहुत अच्छी तरह से सीख ली है। आप इस स्थिति को किस रूप में वर्णित करेंगे? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 113 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 113 का करेक्ट आंसर ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, यानी भाषा अर्जन। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 114। 114 में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम प्रतिफल के बारे में सही नहीं है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 114 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 114 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी अधिगम प्रतिफल अधिगम उद्देश्यों के अनुसार होने चाहिए। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 115। 115 में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा अधिगम के लिए एक आदर्श क्रियाकलाप की तरह अधिमान्य या निवार्य नहीं है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा?
साथ ही 115 का करेक्ट आंसर ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, यानी व्याकरणिक रूप एवं प्रतिमानों का अभ्यास करना यानी ड्रिलिंग। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 116। 116 में पूछा है भाषा अर्जन के संदर्भ में सहजातता से क्या तात्पर्य है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 116 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही 116 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी मनुष्य की भाषा बोलने की स्वाभाविक योग्यता। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 117 है। 117 में पूछा है ट्रांसलैंग्वेजिंग से क्या आशय है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 117 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही 117 का करेक्ट आंसर ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, यानी शिक्षार्थियों को विषय वस्तु और भाषाएं सिखाने के लिए अपनी भाषा यानी भाषाओं का प्रयोग। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 118। 118 में पूछा है भारतीय संविधान में हिंदी को क्या स्थान दिया गया है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 118 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही 118 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी काया कार्यालयी भाषा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 119। 119 में पूछा है राघव किसी जमीन की स्थिति और अपना नंबर जानने के लिए उस जमीन से संबंधित दस्तावेज पढ़ता है, इस तरह के पठन को क्या कहते हैं। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 119 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही 119 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी स्कैनिंग बारीकी से पढ़ना। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 120। 120 में पूछा है निम्नलिखित में से कौन सी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की अनुशंसा नहीं है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 120 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही 120 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी पहली कक्षा से माध्यम के रूप में अंग्रेजी भाषा। साथियों हिंदी के जितने भी क्वेश्चन थे हमने सभी कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।